नमस्कार स्वरास समवाद में आपका स्वागत है और मैं हूँ अमित कुमार आज हमारे खास महमान जो हैं वो विंधी की राजनीती में निर्णाइक माने जाते हैं जी हैं हमारे साथ मौझूद हैं पूर्व निता प्रतिपक्ष और कॉंग्रेस के वरिष निता आजे सिंग लाहूल भाया बहुत-बहुत स्वागत है आपका अन्यवाद बहुत अब किन मुद्दों के साथ 2023 में आएंगे देखिए हर चुनाव में अलग-अलग मुद्दे होते हैं और वर्तमान 2023 के चुनाव में एक प्रमुक बुद्दत ये रहेगा कि किस तरह से इन लोह ने बनी बनाए सरकार को गिराया वो सामने नहीं दिखाए देता लेकिन गाओं में चर्चा का मिशय है कि खरीद फरोद से सिंद्या जी के लोगों के वज़े से जो हुआ घटना क्राम जो बने वो उसका एक काफी बड़ा अंडर करेंट है दूसरा कोई भी सरकार एक लंबे समय से रहे तो ग्राफ अपने आप कुछ नीच जाता है और ये भी अप चर्चा के विशय हो गया है कि घोशनाओं के लिए शिवरा सिंजी से बहतर व्यक्ति कोई नहीं है क्रियानवन हो या नहों लेकिन गोशनाची हो जाती है और मन से लोगों को कि सस्पेंशन के जो पंड़ा बना है कि कहां से लेके आया है समझने परे है इसका भी असर सरकारी करमचारियों में विप्रीद जा रहा है बहुत और बहुत सारे मुद्दे हैं जी पिछले बार जो विदान सवा में अभी जो नक्री निकाय चुना हुए तो उसमें विंद इस बार उस छेत्र में कुछ अलग हटके और अच्छा होने वाला है या उसकी तैयारी शुरू कर दी आपने देखिए दुर्भाग से पिछले चुनाव में अठारा में विंद किस तरह से पीछे रहे गया है यह समझ के परे हैं लेकिन दोहजार तेरह में मत प्रदेश में सबसे ज्यादा सीटे किसी संभाग में आई हो तो विंद से आई थी बारा सीटे थी इस बार महौल कुछ अपने आप भी बन रहा है हम लोग भी तो प्रयास करी रहे हैं लेकिन महौल इस तरह से देखने को मिल रहा है कि जैसे हम बदला लेंगे अब किस चीज के लिए बद गौलिड चंबल में भी एक दूसरे तरह की बात शुरू है और आप नगरी निकाय के बात करिए देखे रिवा महापौर कॉंग्रेस जीती और उसी तरह गौलिड में महापौर कॉंग्रेस के जीत हुए यह दोनों अंचल में कॉंग्रेस बड़ी मजबूती के साथ उबर आएगी इए इक आपके बारे में यह आजा आता कि आप ना जुकेंगे ना दमेंगे और इससे आपको नुकसान हुआ क्या क्यों और दमेंगे और उसूलों के समझ्ळोता नहीं करता हूँ कि लेकिन आ अ जहां जुरुत पड़ती है वहां अपनी बात रखने के बाद फिर जैसी पार्टी कहते उसके लिए वित्यार हूँ और जुकने वाली जो बात है यह कोई समय उमर में रही होगी आज वो परिस्ती हमारे में नहीं है कि मैं जुकूंगा नहीं है कुछ नहीं होगा कुछ बाते जो लोग अच्छी तरह से नहीं जानते वह फैलाने में जादा सफोल रहते हैं कि मेरे हिसाब से ऐसा कुछ नियुकूंगा है लेकिन जब नरुत्मिष्ण से मुलाकाथ होती है तो चरचा के विषय बन जाती है देखे मैं उस पीड़ी की राजनी देखी है जहां पर विप बहुत कम लोगों को शायद मालूम हो कि पटवा जी अविश्वास प्रस्ताव हमारे पिता जी खिलाफ लाए और अविश्वास गिरा और शाम को पांच प्रमुख भाजपाई नेता घर पे आके उनसे चाय पी रहे थे और चर्चा हो रही थी कि भाई आपने क्या किया हमने क क्या नहीं किया आप किस चीज पर आप चुक गए यह जो परंपरा हमने देखी है हम उसका विश्वास करते हैं आज कल की राजनी थोड़ी दूसरी तरह की हो गई मैं उसमें विश्वास नहीं लेकिन अब इस तरह की आप बात बता रहे हैं वैसा देखने को भी नहीं मिलत है वो प्रदूशित सा हो गया है आपको अपने पार्टी के लिए रख बात रखनी चाहिए अपनी बात रखें लड़ाई लड़ें और रसूलों पर संगर्च रहें लेकिन कोई दुश्वन नहीं है विपक्षपी हम विपक्ष में हैं तो कोई सत्ता वाले दुश्मन नही है उनकी किस्मत है उस अत्ता में हमारी किस्मत नहीं हमें पक्ष में है बीच में आपने अविश्वास प्रस्ताओ की उस समय हुआ था लोग मिलते थे इस बार का अविश्वास प्रस्ताओ की इतनी चर्चा नहीं हुई जब आप आप लेके आये थे उस समय नंबर वाले इ विशय उस समय थे शायद उन विशयों के वज़े से चर्चा के विशय रहा हो, दंपर मामला था और माइनिंग के मामले थे, व्यापम था, बहुत सारे ऐसे मुद्दे थे जो उस समय चर्चा के विशय था और आपने बड़ी तरीके से उठाया भी था अब तरीका तो अपना अपना तरीका होता है अभी भारत जोड़ यात्रा में भी आपकी सक्रीटा काफी रही मद्यप्रदेश के कई तमाम जलों से यहां छे जलों से गुजरी कई विधानसवा छेत्र आए लगता है कि वह वह भ लगता है राहुल गांदी जी की बात हो रही है कि भारत जोड़ो यात्रा मत्रदेश के राजनेतिक समिक्रण बदली है जो राहुल गांदी जी के लिए लोगबाग का दूर दूर से देखने के लिए उम्मीद भर लगतरते थे जब साथ में चले उनका जो सोच है वो दू दूसरी तरह का है और आपने सही कहा कि पूरे मत्रदेश से लोगों की सह भागिता थी और उसका अच्छा संदेश किया है और मालवा निमाल के बेल्ट में कॉंग्रेस पिछले दफे अच्छी सफलता हाजसल की थी मुझे लगता उससे बहतर प्रदाश्वन अब की रहेग एक जब भी कोई नेता किसी कॉंग्रेस के नेता बीजेपी के नेता से मिलते हैं तो एक बार बार आता है कि भाई ऐसा ना हो फिर कुछ कॉंग्रेस के लोग तूड जाए आंक ने ऐसी सिती क्यों बन रही है आपके नजर में क्योंकि अब भी लोग कहते हैं कि इतने उनके स संपर्क में हैं एक बड़े संख्या वलके सांथ कॉंग्रिस पार्टी आई थी 2018 में लेकिन वह सम्हान नहीं पाई लेकिन अभी जो मिलते हैं फिर वही आरोप लगने शुरू हो जाते हैं तो इसको कैसे रोका जाएगा देखिए इतिहास में ले जाओं जो उनीस सो सरसट में टीपी मिश्राजी की सरकार गिरी थी और एस्वीडी की सरकार बनी थी उस समय भी बहुत मेरे ख्याल से पांसाथ दस साल लगे थे वो चर्चा समाप्त होने में जब एक दफ़े खरीद फरोद हो और वातावर प्रदूश्चित हो जाए तो कोछ समय लगता है ठीक होने में इस दफ़े जैसे सिंध्याजी के साथ और अन्य लोग भी चले गए तो चर्चा के विशह है यह 28 चले गए तो फिर भी जा सकते हैं और बियान बाजी तो दोनों तरफ से है कि हमारे भी संपर्क में हैं उधर से वाले भी आने वाले हैं और इधर वाले भी हैं तो यह कुछ असलियत से दूरी है खास तोर से जिसे आपने मुद्धों की बात की है 2023 में मद्ध्रदेश के जो मुद्धे हैं उनके अलावा इलाके के मुद्धे में से आपने गौलिर संभा की बात की वहां पर यह मुद्धा भी रहेगा जो नेता दलवदल करके आए है या विंद में आज विकास का मुद्धा है आज विंदे भी उतना विकास नहीं हो पाया है आखिर क्यों नहीं हो पाया इसके पीछे कुई आप कारण मानते है विंद को भारती जन्ता पार्टी ने दोहन का अंचल माना है यदि देखा जाए तो राजस किसी अंचल में सबसे ज़्यादा कहीं से आता है तो भिंद से आता है लेकिन उसके तुलना में वहाँ पर विकास नहीं हुआ अब तो यह भी लोग कहने लगे हैं कि कि हम लोग इतने भी सक्षम नहीं है कि कोई हमारे जिल्ञ का मंत्री हो कुछ जिलों में तो चार्-चार मंत्री है और रिव संभाग में स्पीकर के लावा सिर्फ मीना सिंग और एक पटेल जी है और बाखे तो कुछ है नहीं चे जलों में यह भी एक इनके लिए खत्रे घंटी है तो वहां पर जो एक ऐसी सिती तो चलिए वो जो सिंधिया ने लगातार इतने सारे लोगों को लेके आना था एक वो कारण बताते हैं कि भाई उनके पूरे चंबल गौले चंबल इलाके सबस्यादा नेता मंत्री मंडल में हैं और वो उनको अलग भी नहीं किया जा सकते हैं औ यह आगे चलके इनका नुकसान भी होगा जो दल बदलू थे उनको लाभानवित किया यह सबसे बड़ी सबसे बड़ा कारण रहेगा भारती जन्ता पार्टी को अगले चुनाव में जेलने को एक बात देखने में आती ही विंद अंचल की मांग भी लोग उठाते हैं कई न नुकसान नहीं होगा आगे 2023 के चुनाव में देखिए हसी मजाक में 36 गड़ बन गया और यह सबसे ज्यादा नुकसान हुआ तो हम लोगों को हुआ एक प्रांत बनाना अपनी जहिया पर ठीक है लेकिन सब की राय हो और उसमें विंद में फिर उस तरह से भी हो कि आधा बुंदेल खन पहले विंद प्रदेश में था दतिया तक था यदि सब को जोड़ा जाये तो तो कोई मतलब होता है और कुछ लोग सुर्व राजनेतिक अपना कद बढ़ाने के लिए बात करते हैं अभी एक और बात देखने में आती है कि जब भी बीजेपी कॉंग्रेस के बीच चर्चा या बातचीत होती है कॉंग्रेस के 15 महिने की सरकार की उपलब्धियों के बारे में बातचीत होती है कि और वो अपनी 18 साल की उपलब्ध हैं जैसे बिजली का बिल किसानों करण गरीबों की पेंशन यह जो मुद्दे थे यह बहुत ही सटीक थे और उनका काफी लाव हुआ और यह मुद्दे रहेंगे चुनाओं के व्यक्तिकत सवाल इस तरह है कि जैसे आपके पिता के साथ आप एक संवर्ध राजनितिक विरासत के साथ आपको मिली आपके मन में राजनितिक ऐसे सवाल कब आए कि हमें राजनिति से जुड़ना चाहिए या विरासत तोर पर आए कि आपको अंदर से रिक्षा ऐसी जागी कोई ऐसा वाकिया आपके दिमाग में हो कि आप जनता की सेवा में आगे बढ़ना है मैं 1977 से जब से पुछ रिक्षा बढ़ाए करके लोटा तो इमर्जिंसी का समय था और पहला उप एक चुनाओं था 1977 में जो पिता जी का चुनाओं का मैंने संचालन किया असी में भी एलेक्शन एजेंट था उस समय तक ऐसा कुछ मन में नहीं था कि मैं खुद राजनीत करूं लेकिन जब वो पंजाब गए और राहूल गांदी जी राजीव गांदी जी ने खुद हम से कहा कि आपको चुनाओं लड़ना है क्योंकि हमाई लिए बड़ी सीट प कि चुनाओं लड़ना आगे चलके ही है तो क्यों ना अभी से और सेवा का संकल्ब था और राजनीत में हानी और लाब नहीं देखना चाहिए जितना हो सके काम करने से ही संतुष्टी होती है आज कल ठोड़ा ये परिभाशा बदल गई है बहुत दूसरे तरीकी के हो गई है अच्छी बात की हानी लाब नहीं देखना चाहिए आप पांच बार लगातार शे बार विधाय रहे और एक इसमें आप जैसे आपने पिता क जी ने भी राजीव जी से मना किया था कि वो खुट तेंग करेगा हमाई पिता जी ने हमें पंजाब से फोन नहीं किया था कि आपको हमें तुम्हें चुनाओ लड़ना है राजीव जी ने हमें कहा कि लड़ना है और इसमें कोई किन्तू परंतू नहीं सुनूंगा वैसे स समय था क्योंकि उनने मुख मंत्री गोटा के पंजाब राज जपाल बनाया था हम ने अपने बच्चों को जो परिवरिश की है वाइफ वह हमने उसमें अपना विचार उनके उपर थोपने का नहीं है सब सुतंत हैं और समय आने पर यदि कोई राजनीत में आएगा तो स्वागत है पर मैं जवड़दस्तिया नहीं कहूंगा कि उम्हें राजनीत करनी है क्योंकि आपकी तो एक फोटो भी मैंने देखी थी जिसमें आप ड्राइविंग कर रहा हैं इंद्रा जी उस समय बाजू में बैठी हुई पीछे जो है वीशी शुक्रा जी बैठे हुए है इस तरह का दौर उस समय आप मैंने इंद्रा जी की भी गाड़ी चलाई संजय गांधी के लिए बी चलाई राजीव जी की भी चलाई तीन परिवार की गाड़ी चला चुका हूं बलकि जब वो 76 में चुनाओ हारी थी और विपक्ष में थी तो काफी दिन तक उनका ड्राइवर भी था मैं और जो ने इंद्रा जी से उस उमर में मुझे मिला मेरे ख्याल से आज के समय में राजनीतिक नेता लोग इस तरह से नहीं बढ़ावा देते हैं और प्रेम देते हैं आपको लगता है कि अब जिस तरह से भारत जोड़ो यात्रा आई राहुल गांधी का एक लोगों ने अलग चेहरा देखा तो अब यह लगता है कि 2024 में उसका एक फायदा होगा वो यह चेहरा होंगे तो जनता की जो एक उपिनियन है या जो प्रतिक्रिया है वो उसमें आज महिने में वो धरासाई हो गए डिस्कोर्स राजनीत में होना चाहिए उन्हें परिभास्षा बदल दी जो भारत जोड़ों का सपना सपन लेके वो आगे बढ़े हैं वो राजनेतिक रूप से पूरी चर्चा के विशे दूसरा हो गया है तो सभाविक है 2024 में अच्छी तरह से हो तो नतीजा भी बहुत अच्छा रहे है क्योंकि पिछले आठ साल से देखें तो जो मोधी शाह की एक अलग राजनीतिक करने की च्छमता है या उनका अंदाज है उससे कॉंग्रेस को क्या लगता है कुछ हाँ वो भी कुछ सीखने वाली बात है कभी ऐस इंद्रा जी की जवाने में भी जो कुछ ऐसे मंत्री थे जिनके वज़े से कॉंग्रेस पार्टी बड़ी मजबूती और ऐसे नेता भी थे पूरे देश में कि उनकी बात रहती थी लेकिन फिलहाल जो मोधी जी और अमिज शाह का जो गड़वन्दन है ये एक मिसाल रहेग आगे चलके जब चर्चा होगी जब खतम हो जाएगा मामला तब यह रहेगा कि जिस तरह से इन लोगों ने चलाया और इसमें दवाव की राजनीच ज्यादा है और दवाव की राजनीच से कितने प्रांथ में सरकार बना ली ये भी चर्चा के विशे रहेगा जोड़ क्योंकि 2023 में कांग्रेस के लिए क्या चुनौती अब तो खेर कांग्रेस में जो कहते हैं कि गुटबाजी जो हमेशा सवाल उठाये जाते थे कि इनका गुट है ये गुट है इस तरह की बातें आती थी 2023 में आपको लगता है कि अब सबसे बड़ा चैलेंज क्या रह गया है वो सड़क में आनी जी है जब तक आप धर्ना प्रदर्शन और सरकार के खिलाफ कि कस्बों में गलियों में नहीं वर कर उत्रेगा तब तक उस महौल को अच्छी तरह से नहीं बना पाएंगे एक होता आवा मंदल एक होता है कि अपने आप विवस्था बन रही है जनता का मूड है समय की पुकार है पर कुछ हमें भी करना पड़ेगा तभी फाइनल टच आएगा शिवराज सिंग पी बड़ी चनौती के रूप में है कॉंग्रेस के लिए शिवराज सिंग जी अब कुछ चनौती गूरूप में नहीं है जितना वो दोड़भा कर लेते हैं उतना औरों को भी करना चाहिए बिल्कुल सभी बात है औरों को भी करना चाहिए लेकिन एक बात जो देखने में आती है कि कॉंग्रेस में जो चहरा है अभी से कमणा जी ने अपने लिए कर रखा अंके सांथ सब को जूड़के कैसे काम कर पाएंगे क्यूँ कि एक जो देखने में आता है और दिखाई देता है उनके सांथ निताओं में वो कैसे पाट पाएंगे लोग अंतर नहीं है कमलनाज जी सर्माने निता है लेकिन दस पंदरा और लोग हैं जिनको एक साथ लेकर जो इस चुनोती का लड़ाई लड़ी जाए तो और बहतर होगा कितनी सीटें आप उम्मीद करते हैं इस बार 2023 में कॉंग्रेस की पिछले चुनाव से ज्यादा दोजार अठारा में जितनी मिली थी उससे भी ज्यादा रहेंगे आधार खुद का आकलन है कि आपका आकलन है कि ऐसा होगा और उन मुद्दे और उन चुनोती के लिए पूरी बीजेपी से लड़ने के पूरी कॉंग्रेस एक जुट है देखे कॉंग्रेस का वर्कर एक जुठ है कहीं कहीं नेताओं में हम लोगे हैं आप अस्पिताल मेलना हों कोई टिक्ट चाहता है कोई कुछ है कोई और द्विकारण है लेकिन कॉंग्रिस का मूल जो वरकर है वो चाहता है कि सरकार में और लड़ाई लड़ने के लिए त्यार है बिल्कुल एक और सवाल यह है कि आप लगातार अपने छेतर में रहते हैं कभी बोपाल में कारकर्टाओं के साथ रहते हैं व्यक्तिकत आपको पढ़ने में क्या दिश्चस्पी लगती है कई बार असा लगता है कि किसी और इसको यह कहेंगी पढ़ने में या कोई दूसरे ऐसे काम में तरी राजनेता नहीं होते तो राजनेता नहीं होता तो मैं एक अच्छा कृशक होता और नई टेकनीक के साथ कुछ ना कुछ करता है मुझे सिर्फ दो चीजों में रुची है यह तो खेती यह पढ़ाई में पढ़ने में और खेती में निकल जाता है मौका मिलेगा तो मद्धिप्रदेश की जो खेती है या किसानों की आयए बीजेपी कहती दुगनी करेंगे लेकिन आप उस चीज को आगे बढ़ाएंगे मैं इस तरह की बातें नहीं करता है कि दुगनी तिगनी करूंगा लेकिन आथ निर्भर बनाने की पूरी प्रयास पूरा प्रयास करूंगा जो समस्या है किसानों के बीच में उसको थोड़ा निचले स्तर तक देखना चाहिए चोटी-चोटी समस्या है जिसका समधान यह दुगनी और तिगनी से नहीं होता है विवस्थास हो जाता है एक और सवाल है आपने किसानों की बूले लेकिन मध्यप्रदेश में जो डिवलप्मेंट होना चाहिए इनवस्थर समिट से होते हैं अभी फिर इनवस्थर मीट होने वाली है लेकिन मध्यप्रदेश में जिस तरह से उद्योगपती आने चाहिए या जो आके वादा करके भी चले जाते हैं वो धरातर पर दिखाई नहीं है आप उसका कारण क्या मानते हैं कि मध्यप्रदेश में ऐसी सिती है लेकिन कंटिनुटी नहीं है और जो एक सोच के माध्यम से उपर से नीचे तक काम करना चाहिए वो नहीं होता है जैसे हर्याना उस समय जब बंसीलाल जी मुक मंत्री थे सबसे ज़्यादे टेजी से द्योगी करण उस समय हुआ उनकी भाषा होती थी अपने अधिकारियों से सबी अधिकारियों एक साथ बुलाते थे यह है फाइल यह बंदा करना चाहता है एटले साइकिल डालना है इसको जमीन जब सब चीज हो जाए पंदरा दिन में हमें फाउंडेशन नेना है ऐसा होना चाहिए इन्वेस्टर सम्मिट और ब्रैंडिंग और उसके बाद फॉलो अपना हो वह हो रहा है यहां पर उसके और दूसरा कागज़ों पर बड़ा मजबूत देखते हैं कागज़ों बज़ों बज़ों पता नहीं कितने लाग करोड़ों की इंवेस्मेंट हो चुके होंगा थारा साल में धरातल में क्या है एक कोई बड़ा उद्योग नहीं है हमारे पिताजी की सोच थी कि सेंट्रल इंडिया में आटोमोबील हब बना चाहिए होगा आने चल तो उन्होंने पीतंपुर में शुरुआत कराई थी पीतंपुर बनाया था और हिंदुस्तान मोटर्स और फोर्स मोटर्स यह सब जितनी विदेशी कंपनी आई तो कोई गुजरात में कोई तामिल नाडू में है और उनको सप्लाय करना पड़ता है पूरे देश में यही कंपनिया मत प्रदेश में होती हैं चाहे हुंडाई हो चाहे फोर्ड हो जो कंपनी हो तो लॉजिस्टिकली फाइदा उनको भी होता और हम सबको होता तो वो नहीं हुआ तो फॉलो अप फॉड़ा कटन है एक वर आखरी सवाल है कि आप पिता की ऐसी कोई जो उनके सपने या आपको कुछ आगे बढ़ाने का मौका मिले तो किन बातों को आगे बढ़ाएंगे क्योंकि उनका राजनिती में ऐसा नाम है जो द ऐसा प्रश पूछ दिया आपने जिसके लिए विस्तार से चर्चा करनी पड़ेगी थोड़ जिसके आपके दिमाग में कोई हो जो लगता हो बार बार खटकता हो या इसको ऐसा करना चाहिए मत प्रदेश उनके निगाहों में बहुती समरद और शान प्रदेश था और उसकी कल्पना को और आगे बढ़ाने के कोशिश था है तो लगता है कि क्या कमी हो क्या होना चाहिए कुछ ऐसी बात आप युवाओं को कार करता हूं कहना चाहिए कि युवाओं के बीच में सबसे ज़्यादा बड़ी कटनाई है बेरोजगारी और यह संभव मिटाने में तभी है संभव है जब उनके लिए लगुद्योग और बड़े उद्योग का विस्तार हो और उनके लिए अच्छी तरह से ट्रेनिंग हो जैसे अलग-अलग अंचलों में अलग-अलग तरह के वो है उस तरह से जो वो हो तो मेरे ख्याल से ज़्यादा आ चाहिए कॉंग्रेस के खास्तों से कॉंग्रेस के युवा जुड़ रहे हैं उनको नई किस दिशा देने के लिए कैसे राजनीती में करना चाहिए कुछ कोई टिप्स आपको लगता है कि आपसे जुड़ें कॉंग्रेस से और आगे बढ़ाएं कॉंग्रेस को लेकिन युवा तो हमारे पूरे विश्व में देखा जाए तो सबसे कम उमर के वर्किंग फोर्स पॉपलेशन हिंदुस्तान की है हमारा सबसे बड़ा तो मैन पार एक्सपोर्ट करने लाइक है आगने वाले समय में बहुत युरूपियन नेशन्स हैं जहां पर काम करने के लिए लोग बा है तो बहुत बड़ा अलाब मिलेगा बहुत बहुत धन्यवाद आपका ये थे अजे सिंग राहुल भीया जिन्होंने बड़ी बेबाकी से और मद्रप्रदेश की नए किस तरह से विकास करना है उन सब के रोडमेप भी उन्होंने बताया कैसा होना चाहिए अगले हफते फ बहुत कि बालाबि